नमस्कार, Sarkari Aadmi यूट्यूब चैनल की नई और फ्रेश वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Govtemployees, pensioner, family pensioner से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें Sarkari Aadmi यूट्यूब चैनल को, ताकि लेटेस्ट गवर्नमेंट अपडेट से हम आपको अवगत करा सकें। जैसा कि आप वीडियो के थंबनेल में देख चुके हैं, आज की इस वीडियो के अंदर हम हायर पेंशन की डिमांड कर रहे 60 लाख पेंशन भोगियों के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए महत्वपूर्ण जजमेंट के बारे में नोटिफिकेशन लेके आए हैं। तो अगर आप ई पी एस 95 के तहत कवर्ड पेंशन भोगी हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। 26 जनवरी का ये अपडेट है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं S C to hear plea against changes to pension scheme. Pension scheme के अंदर जो चेंजेज हैं उनको लेकर जो हियरिंग है वो सुप्रीम कोर्ट कब यहाँ पर सुनाने वाला है, कब होने वाली है, उसकी जानकारी यहाँ पर देने वाले हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो जानकारी दी है उसके अकॉर्डिंग टोटल कितने नंबर ऑफ पेंडिंग केसेज यहाँ पर ई पी एस 95 के तहत कवर्ड पेंशन भोगियों की हैं उनकी जानकारी भी दी है। प्लस आपका केस की हियरिंग कब होने वाली है वो जानकारी भी यहाँ पर प्रोवाइड करने वाले हैं। तो अगर आप ई पी एस 95 के तहत कवर्ड पेंशन भोगी हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए आज के हमारे वीडियो शुरू करते हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 26 जनवरी का ये अपडेट है। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर पोस्टेड किया है कि जो हमारे रिटायरी हैं ई पी एस 95 के तहत कवर्ड पेंशन भोगी हैं उनकी केस की नेक्स्ट जो सुनवाई है वो 28 फरवरी को होने वाली है। और जो ये केस लड़ा जा रहा है ये ई पी एस 95 के तहत कवर्ड पेंशन भोगी जो रिटायरी है और इस जो मेंबर ऑफ ई पी एस 95 scheme है उनके द्वारा अगेंस्ट गवर्नमेंट और ई पी एफ ओ के अगेंस्ट यहाँ पे लड़ा जा रहा है। और यहाँ पर जो पेटिशनर है उन्होंने क्लेम किया है जो 2014 के अंदर अमेंडमेंट किए गए थे, इसके साथ साथ 2017 के अंदर ई पी एफ ओ ने सर्कुलर जारी किया था जिसमें उन्होंने काफ़ी हज़ारों यहाँ पर पेंशन भोगियों को उनके राइटफुल लाभों से वंचित कर दिया गया था जो ई पी एस 95 स्कीम के तहत कवर्ड थे। तो प्रेजेंट जो पिटीशन डाली गई है उसके अंदर यहाँ पर दो ग्रुप हैं। सबसे पहले नेशनल कन्फेडरेशन ऑफ रिटायरीज का ग्रुप है जिसके अंदर नियर अबाउट बयालीस हज़ार पाँच सौ पचपन फॉर्मर एम्प्लॉयज जो प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर से है। इसके साथ साथ यहाँ पर दूसरा जो ग्रुप है national confederation of official association है जिसके अंदर 19,118 पीपल जो सेंट्रल पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वर्क कर रहे हैं, इनके द्वारा ये पिटीशन डाली गई है। मोस्ट जो ग्रुप है वो यहाँ पर ई पी एस 95 के मेंबर हैं, बाद में जो बने हैं। और इनका मेन आधार सुप्रीम कोर्ट का वो जजमेंट है जिसमें उन्होंने कहा था कि पेंशन कोई बोंटी या नहीं है, ये पेंशन भोगियों का हक है जो उनकी सारी उम्र उन्होंने अपनी सेवा में यहाँ पर लगा दी है, उसके लिए उनको दिया जाने वाला राइटफुल बेनिफिट है। तो इसी को लेकर यहाँ पर अपील डाली गई है।
कि ईपीएफओ ने जो 28 अगस्त 2014 को सुधार किए थे, जिसके अंदर जो वेज सीलिंग अमाउंट थी वो पंद्रह हज़ार रुपये इंक्रीज कर दी थी। इससे पहले जो वेज सीलिंग थी 6500 थी, जिसको पंद्रह हज़ार इंक्रीज कर दिया था। और उसके बाद जो ऑप्शन प्रोवाइड किया था कि हायर सैलरी पर भी आप यहाँ पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ के लिए, तो इसके लिए उन्होंने कट ऑफ डेट भी लगा रखी थी कि आप हायर पेंशन पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, लेकिन कब तक है वो 1 सितंबर 2014 की कट ऑफ डेट यहाँ पर लगा दी थी। इसके बाद यहाँ पर मतलब जो पेंशनेबल आपकी सैलरी थी उसको कंसीडर करने का मेथड भी यहाँ पर लास्ट ट्वेल्थ मंथ की बजाय इन्होंने लास्ट सिक्सटी मंथ कर रखा था। तो इसी को लेकर जो काफ़ी सारे पेंशनर थे उनको उनसे मिलने वाले मेन लाभ से वंचित हो गए थे। मतलब ऐसे पेंशन भोगी या फिर ऐसे कर्मचारी जो कि यहाँ पर सितंबर 2014 के बाद जिन्होंने यहाँ पर सर्विस को ज्वाइन किया है उनको यहाँ पर कंसीडर नहीं किया गया था, उनको उनके rightful benefit for the contribution of maximum salary to the pension scheme से यहाँ पर वंचित कर दिया गया था। इसलिए यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर अपनी पिटीशन डाली है और यहाँ पर कहा गया है कि जो सुधार यहाँ किए गए हैं ईपीएफओ के द्वारा या फिर जो कट ऑफ डेट निर्धारित की गई थी उसकी पब्लिसिटी को भी यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं दिया गया। अगर कोई पेटिशनर है वो यहाँ पर इस कट ऑफ डेट में आता है तो अगर वो चाहे कि वो आपकी हायर जो सैलरी है उसके ऊपर वो यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करे तो भी यहाँ पर कोई यहाँ पर ज़्यादा पब्लिसिटी इस मैटर को नहीं दी गई, इसलिए काफ़ी एम्प्लॉयज़ इससे भी वंचित रह गए थे। इसी को लेकर यहाँ पर सुनवाई होने वाली है। इससे पहले अक्टूबर 2016 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर जजमेंट दिया था कि जो आपने अमेंडमेंट किए हैं, कट ऑफ डेट दी है, उसको यहाँ पर हटाया जाए। दो मंथ के बाद यहाँ पर सीबीटी मतलब central board of trustees of EPFO ने डिसाइड किया था कि वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को मानेंगे और उन्होंने यहाँ पर जो हायर पेंशन की जो सुविधा थी, higher salary of the pension, उसका बेनिफिट सभी मेंबर को देने का फैसला कर लिया था। लेकिन उसके बाद उन्होंने क्या किया कि 31 मई 2017 को फिर से एक सर्कुलर जारी कर दिया जिसमें उन्होंने क्लेम किया कि जो एग्जेम्प्टेड कंपनीज के एम्प्लॉयज़ हैं, मेंबर्स हैं, उनको इस एससी का जो 2016 का ऑर्डर आया था उसका हिस्सा नहीं माना जाएगा। एग्जेम्प्टेड कंपनीज के मेंबर्स जो हैं वो प्रोविडेंट फंड के मेंबर्स तो हैं, जो प्रोविडेंट फंड तो मेंटेन किए हुए हैं, लेकिन यहाँ पर वो पेंशन स्कीम के अंदर एग्जेम्प्ट नहीं है। तो पूरा का पूरा यहाँ पर एक कन्फ्यूजन सा फैल गया, जिसकी वजह से यहाँ पर पेटिशनर को कोर्ट का सहारा लेना पड़ा। यहाँ पर जो लेटेस्ट अपडेट दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग, अभी जो करंट एपीएस 95 के तहत केसेज हैं उसमें 27 केसेज ऐसे हैं कम से कम जो यहाँ पर पेंडिंग पड़े हैं और उनकी सुनवाई भी जल्द यहाँ पर होने वाली है। तो अब देखते हैं 28 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा क्या अहम फैसला हमारे पेंशनर के लिए लिया जाता है। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।